हार तब होती है जब मान लिया जाता है और जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है इसलिए कहते हैं कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत मान लिया तो हार और अगर ठान लिया तो जीत मंजिल उन्ही को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंखों से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है फर्क इस बात से नहीं पड़ता कि लोग आपके बारे में क्या सोचते है फर्क तो इस बात से पड़ता है कि आप खुद अपने बारे में क्या सोचते है कोई भी लक्ष इंसान के पर्यासों से बड़ा नहीं हारा वहीं जो कभी लड़ा नहीं अगर कम्याबी चाहते हो तो खुद पर गौर करो इस दुनिया को इग्नौर करो और फिर देखना सब तुम पर गौर करेंगे चाह तुझे में सुरज सी है सुरज से पहले तुझे उठना होगा और अगर चाहता है सुरज की तरह चमकना तो पहले सुरज की तरह जलना होगा ये क्या सोचेंगे वो क्या सोचेंगे और दुनिया क्या सोचेंगी इससे उपर उठकर कुछ सोच जिन्दगी सुकून का दुसरा नाम बन जाएगी माना कि अच्छे लोग के साथ बहुत बुरा होता है ये एक सच है लेकिन बुरे लोग के साथ बहुत बुरा होता है ये भी एक सच है ये दुनिया अगर आपसे नफरत भी करे तो डरना मत क्योंकि जिस पेड़ पर फल उगते हैं ये दुनिया उसी पर पत्थर मारती है अभी कई जीत बाकी है कई हार बाकी है अभी तो जिन्दगी का सार बाकी है यहां से चले थे नई मंजिल के लिए यह तो एक पन्ना था अभी तो पुरी किताब बाकी है मंजिल मिले या ना मिले यह तो मुकदर की बात है लेकिन हम कोशिस ही ना करे यह बहुत गलत बात है साबुन से नहाने वाले तो सिर्फ लिबास बदलते हैं लेकिन जो पसीने से नहाते हैं वो एक दिन इतिहास बदलते हैं लोग आपकी बुराई भी करे तो कभी लक्ष को ना छोड़े क्योंकि लक्ष की प्राप्ती होते ही लोगों की राय बदल जाती है रोकर मुस्कुराने का मजा ही कुछ और है जिन्दगी में कुछ खोकर पाने का मजा ही कुछ और है जिन्दगी में हार और जीत तो लगी ही रहती है मेरे दोस्त लेकिन हार के जीतने का मजा है कुछ और है